भारती, संस्कृती और परंपराओं में हर छोटी बड़ी चीज का खास महत्व होता है यहां तक कि जाडू जैसी साधार इन वस्तु को भी शुब और अशुब समों के अनुसार खरीदने की माननेता है जाडू को घर की साफ सफाई और सम्रिद्धी से जोड़ा जाता है और इसे सहे समय पर खरीदना और उप्योग करना घर की खुशाली और धन संपती से संबंद्धित माना जाता है मान्यता है कि जाडू लक्ष्मी का प्रतीक है और यदि इसे गलत दिन खरीदा जाए तो इससे घर की सुख सम्रिद्धी और भागे लक्ष्मी नाराज हो सकती है धार में एक और जोतिशी दृष्टी से देखा जाए तो सब्ता कि कुछ खास दिन ऐसे होते हैं जब जाडू खरीदना अशुब माना गया है मान्यता है कि शनिवार और मंगलवार को जाडू खरीदने से धन की हानी हो सकती है और परिवार में आर्थिक समस्याएं उत्पन हो सकती है आप लोग जैसे कि जीवन में जाडू है या कुछ समगरिया ऐसी होती है जो दिन के अनुसार खरीदना सुभ होता है कुछ दिन ऐसे भी ओते हैं जिस दिन खरीदने से आपको घर में दर्यदता साथ में आती है जैसे हम लोग ढ़्याडू खरीदे दीपावली धन धन्ते रस्म खरीदे तो सुभ लक्षमित अवास होता है। ऐसे ही, और भी किसी भी दिन जाडू खरीदा जा सकता है, जिसमें से विशेष रूप से, सोम बार और सनी बार को जाडू नहीं खरीना चाहिए, तो कि सनी बार को लोहा और टेल खरीदना भी सनी का दुस्प्रभाव होता है, इसलिए सनी बार के दिन जाडू नहीं खरना चा क्योंकि इस समय लक्षमी का आग्मान होता है, तो लक्षमी नहीं आती है को इसलिए सांग की टाइम को जाड़ को जाड़ को जाड़ करना जाहिए